मेरे तीप्रासा वारियर्स, YTF वारियर्स, बुरुई बदल, TWF वारियर्स, TISF वारियर्स अब असली परिक्षा होगा, अब इंतहाम होगा क्योंकि जो लोग दो साल से बोलते रहे थे अब हमको देखना है कि इलेक्षिन अब सिर्फ एक मेहना से थोड़ा ज्यादा दूर है अब हमको मालूम पड़ेगा कि कौन दोफा के साथ है या कौन अपने टिकेट के लिए फाइट कर रहा है बहुत लोग जिनको टिकेट नहीं मिलेगा, वो लोग ग्रेटर तीप्रा लैंड का बात बोलना छोड़ देंगे वो लोग दोफा के बारे बात बोलना छोड़ देंगे और वो लोग एक पार्टी से दूसरे पार्टी में जाने की कोशिश करेंगे मुझे कुछ चिंता नहीं है मैं जानता हूँ कि पबलिक तीप्रा सा जो आम जनता है वो मेरे साथ है और जब तक हमारा तीप्रा सा मेरे साथ है मुझे ऐसे नेता का कुछ चिंता नहीं है आप रेडी हो जाओ, ये फाइट हमारा लास्ट फाइट है हम लोग जीतेंगे या मरेंगे लेकिन इस बार अपना position clear करेंगे इस बार ये fight हमारा 13 लागती प्रासा को justice देने का है ये fight आखरी तक जाएगा जहां में हमें अपना rights को बचाना है अपना constitutional अधिकार को वापस लेना है बहुत दिन तक हम लोगों को बहुत दिन से दबाया गया है अब हमारा chance से फिर से leaders लोग इधर उधर जाने की कोशिश करेंगे लेकिन आप उन leader को पूछना दो साल तक आपने greater टीप्रे लाइन क्यों बोला दो साल तक आपने बुबागरा आएक लोग्ठोंग तीप्रासा दोफा आएक लोग्ठोंग क्यों बोला और आज क्योंकि टिकेट नहीं मिल रहा है आपको या आपको लगता कि कहीं और में ज़्यादा पैसा है तो आप दोफा को छोड़कर कोई और मात्री में जा रहे हो यह सवाल आप उनसे पूछना तीप्रासा इतना बेकूफ नहीं है तीप्रासा सब जानता है कि कौन अपने जमीन के लिए अपने राइट्स के लिए फाइट कर रहा है और कौन अपने स्वार्थ के लिए फाइट कर रहा है बेलाई नो हमबाई बोबागरा विशिस यू अल दे बेस्ट